जय हिंद। इस वीडियो में हम Tata power company के बारे में बात करेंगे। Tata power का आज क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला था, रिजल्ट आ भी गया है और काफ़ी शानदार आया है। इसके अलावा कंपनी ने 175 परसेंट का डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है। चलिए फटाफट देख लेते हैं डिविडेंड कब मिलेगा, कितना रुपये मिलेगा, साथ में जो नतीजे आए हैं उसके बारे में बताऊंगा। लेकिन यह भी बताऊंगा कि अब क्या जबकि रिजल्ट अच्छा आया है तो शेयर प्राइस में तेजी आने की कोई उम्मीद है या नहीं। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हम जानते हैं Tata power जो कंपनी है पावर सेक्टर की, यह एक शानदार और दमदार कंपनी है तथा देखेंगे तो पावर सेक्टर के सभी सेगमेंट में काम करती है, यानी कि थर्मल पावर प्लांट यानी कि कोयले से बिजली बनाती है, हाइड्रो पावर यानी कि पानी से भी बिजली बनाने का काम करती है, और रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि सोलर पैनल से भी बिजली बनाने का काम करती है। अब देखेंगे आज इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग हुआ छः मई के दिन। इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर फोर के रिजल्ट जारी किए हैं तथा डिविडेंड देने की बात कही है। सबसे पहले हम लोग डिविडेंड जान लेते हैं कि डिविडेंड कब मिलेगा, क्योंकि बहुत से लोग सिर्फ इसी बात के लिए वीडियो देखने आते हैं कि डिविडेंड कब मिलेगा। समझिए, डिविडेंड जो मिलने जा रहा है एक रुपया पचहत्तर पैसा मिलने जा रहा है एक शेयर पर, यानी कि अगर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर हैं तो उस पर एक रुपया पचहत्तर पैसा का कंपनी आपको डिविडेंड देगी और यह डिविडेंड डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में आता है। हालांकि इस कब मिलेगा इसके लिए अभी कोई रिकॉर्ड डेट फिक्स नहीं किया गया है, क्योंकि जब भी कंपनी बोर्ड मीटिंग में डिविडेंड देने की बात करती है तो सामान्यतः उसी मीटिंग में रिकॉर्ड डेट तय नहीं किया जाता है। रिकॉर्ड डेट उसके अगले सप्ताह में बताया जाता है। तो जैसे कंपनी रिकॉर्ड डेट बता देगी मैं भी आपको बता दूंगा। और फेस वैल्यू है एक रुपया, तो जब आप एक रुपये के फेस वैल्यू पर एक रुपया पचहत्तर पैसे का डिविडेंड कैलकुलेट करेंगे तो डिविडेंड परसेंट आएगा एक सौ पचहत्तर परसेंट, जो मैंने आपको बताया। हमेशा डिविडेंड फेस वैल्यू पर कैलकुलेट किया जाता है, न कि शेयर प्राइस पर। अगर कंपनियां शेयर प्राइस पर डिविडेंड देने लगे तब तो फिर क्या पूछना। आइए देखते हैं क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट आया है उसके लिए मैंने यह ग्राफ बनाया हुआ है। ये जो कॉलम देख रहे हैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट के लिए है। यह कॉलम पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर थ्री को बताने के लिए लिखा गया है तथा यह जो कॉलम आप देख रहे हैं पिछले साल के जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आए थे उसको बतलाने के लिए मैंने लिखा है। समझेंगे, क्वार्टर फोर में Tata power का जो टोटल इनकम हुआ है, जिसको रेवेन्यू भी कहते हैं, वो हुआ है बारह हज़ार दो सौ उन्नीस करोड़ रुपये का, जबकि देखेंगे पिछले क्वार्टर में सिर्फ ग्यारह हज़ार अठारह करोड़ रुपये का था। हालांकि अगर साल भर पहले की बात करें तो यह सिर्फ दस हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए का था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब अगर खर्चे की बात करें जिसको एक्सपेंस कहते हैं, तो देखिए क्वार्टर फोर में इसका टोटल खर्चा हुआ है ग्यारह हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए का, जबकि पिछले क्वार्टर में यह हुआ था दस हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ रुपए का। और अगर साल भर पहले की बात करें तो दस हज़ार तीन सौ उनसठ करोड़ रुपये कंपनी ने खर्च किए थे अपने बिजनेस पर। आप देख रहे हैं जैसे जैसे कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर, ठीक उसी तरह इसके खर्चे भी बढ़ रहे हैं सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर। तो ये अच्छी बात है कि कंपनी कमा रही है तो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने में उस पर खर्चा कर रही है, कटौती नहीं कर रही है। लेकिन अच्छी बात यह भी है कि ये अपना जो खर्चा है अपने इनकम से ज़्यादा नहीं कर रही है, वरना बहुत से कंपनी होते हैं खासकर मिड कैप स्टॉक जो अपने आमदनी से अधिक खर्च करते हैं तो उनको लॉस बढ़ता है और प्रॉफिट कम होता है। यहाँ वैसी बात नहीं है, जो काफ़ी शानदार है।
अब अगर बात करें पीएटी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी को बस बचता है, तो देखेंगे क्वार्टर फोर में Tata Power का जो टोटल प्रॉफिट हुआ है छः सौ बत्तीस करोड़ रुपए का हुआ है। यह पिछले क्वार्टर में सिर्फ पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए का था तथा अगर साल भर पहले देखेंगे तो चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए का कंपनी को शुद्ध प्रॉफिट प्राप्त हुआ था। यह सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी प्रॉफिट कंपनी का बढ़ा है। अब अगर ईपीएस की बात करें, ईपीएस यानी कि अर्निंग पर शेयर, यह एक शेयर पर एक साल में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो देखेंगे क्वार्टर फोर में इसका जो टोटल ईपीएस हुआ है वो हुआ है दो रुपये अस्सी पैसा, जबकि पिछले क्वार्टर में यह एक रुपये तेईस पैसा था। यहाँ से देखेंगे तो लगभग दुगुना से भी अधिक इसका ईपीएस बढ़ा है सिर्फ तीन माह में। और अगर साल भर पहले की बात करें, यानी कि पिछले साल जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था उसमें इसका जो टोटल अर्निंग पर शेयर था वह एक रुपया चौबीस पैसा था। तो यहाँ से भी अच्छा बढ़ा है और पिछले क्वार्टर से भी अच्छा बढ़ा है, यानी कि अर्निंग पर शेयर अगर विशेष रूप से देखें तो काफ़ी अच्छा हुआ है। हालांकि ओवरऑल क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी शानदार आए हैं। तो अब मेन सवाल ये है कि रिजल्ट जब शानदार आए हैं तो क्या शेयर प्राइस में कोई तेजी आने की उम्मीद है? तो देखिए इसका जवाब देना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इन दिनों देखा जा रहा है जितने भी कंपनियों के क्वार्टरली रिजल्ट आ रहे हैं और अच्छा आ रहे हैं, उसके बावजूद उसके शेयर प्राइस में कुछ खास तेजी देखने को नहीं मिल रही है। इसके पीछे जो मेन कारण है वो ये है कि एफआईआई की बिकवाली लगातार जारी है, खासकर आरबीआई के गवर्नर के बाद जब रेपो रेट उन्होंने बढ़ाने की बात कही उसके बाद से शेयर बाजार लगातार डाउन जा रहा है। इसके भी पीछे जो मेन कारण वही है एफआईआई की बिकवाली, और इन्हीं सब कारणों की वजह से शेयर प्राइस में तत्काल तेजी आने की उम्मीद नज़र कम आती है। लेकिन नंबर अच्छे आए हैं तो आने वाले समय में शेयर प्राइस ऊपर ही जाएगा। आप बस थोड़ा धीरज बना के रखिए, बाजार का मूड सही होने दीजिए, आपको ये कंपनी निराश नहीं करेगी, निश्चित ही कुछ अच्छा करेगी। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आप समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो मुझसे comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए और आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।